ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, आज से ठीक चार वर्ष पहले, जुलाई 2019 में मैंने जो द लायन किंग फ़िल्म है Disney की, उस पर वॉशिंगटन पोस्ट ने एक आर्टिकल लिखा था। तो उस आर्टिकल के बारे में हमने उस वीडियो में चर्चा की थी। वो जो आर्टिकल था, उसमें Disney को, Disney की जितनी भी एनिमेटेड सीरीज़ है या फ़िल्में हैं, उन्हें रिजिडली हेट्रोसेक्सुअल होने का सर्टिफिकेट दिया गया था कि भाई ये बहुत ही कठोरतापूर्ण रूप से हेट्रोसेक्सुअल है। मतलब अपोजिट जेंडर्स के बीच में जो एक आकर्षण होता है, उसको वो हेट्रोसेक्सुअल कहते हैं, स्त्री और पुरुष के बीच में। तो ये बस स्त्री और पुरुष के बीच में, जब बस अपोजिट जेंडर्स के बीच में जो आकर्षण होता है, केवल उसको ही कठोरतापूर्ण Disney केवल प्रमोट करता है। होमोसेक्सुअलिटी को प्रमोट नहीं करता, समलैंगिकता को प्रमोट नहीं करता, gay couple, lesbian couple, bisexuality, LGBTQ agenda, इन सब बातों को Disney अपनी फ़िल्मों में जगह नहीं देता। बहुत ही रिजिडली हेट्रोसेक्सुअल है Disney. और द लायन किंग के बारे में लिखा गया था कि द लायन किंग एक फांसीवादी कहानी है, इसमें व्हाइट सुप्रीमेसी को प्रमोट किया गया है और जो विद्रोही होते हैं, बागी होते हैं, सरकार और सिस्टम के विरुद्ध जो आवाज़ उठाते हैं, आज़ादी आज़ादी वगैरह वगैरह, और जो माइनॉरिटीज़ होते हैं या समाज का जो गरीब और पिछड़ा वर्ग होता है या समाज से जो बहिष्कृत होते हैं, उनको द लायन किंग में विलन के रूप में प्रस्तुत किया है। और जो बस केवल बहुत सुंदर होते हैं या फिर जिनके हाथ में सत्ता होती है, उनको उसमें ग्लोरीफाई किया गया है मुफासा और पूरे उनके किंगडम के रूप में। और हाइनाट्स को, जिनको वो विद्रोही, बागी, समाज से बहिष्कृत या फिर माइनॉरिटीज़ या फिर समाज का गरीब और पिछड़ा वर्ग, उनसे हाइनाट्स की उस आर्टिकल में तुलना की गई थी कि उनको फिल्म में विलन दिखाया गया है। बहुत ही फांसीवादी नेचर की द लायन किंग ये कहानी है और उसको आज Disney क्यों रीमेक बना रहा है? 2019 में रीमेक आया था ना, तो Disney क्यों रीमेक कर रहा है अपनी ऐसी फांसीवादी कहानी का? ऐसा प्रश्न चिन्ह Disney के ऊपर उठाया गया था उस वॉशिंगटन पोस्ट के आर्टिकल में। और ये कहा गया था कि आज पूरे विश्व भर में जब फार राइट ताकतें, जो एक्सट्रीम राइट विंग वाली जो ताकतें हैं, के हाथ में आज पूरे विश्व भर में सत्ता आ रही है, तो ऐसे समय में ऐसी फांसीवादी कहानी को रिविजिट करने की क्या आवश्यकता है। उस समय मैंने उस वीडियो में कहा था कि ये जो Disney पर दबाव बनाने का प्रयास किया जा रहा है ना, लेफ्ट और लिबरल्स के द्वारा, Wokes के द्वारा, कम्युनिस्टों के द्वारा, ये बात आप छोटी मत समझना, इसका बहुत गहरा असर होता है, प्रभाव होता है, क्योंकि एक मेंटल, एक बौद्धिक और मानसिक प्रेशर बनाया जाता है फिल्म मेकर्स के ऊपर, बड़े-बड़े स्टूडियोज के ऊपर, इस पूरे वोक इकोसिस्टम के द्वारा, लेफ्ट के इकोसिस्टम के द्वारा, कि तुम हम जैसा कहेंगे वैसी ही तुम्हें कहानी लिखनी पड़ेगी, नहीं तो हम तुम्हें sexist, misogynist, racist, white supremacist और क्या वो मेजोरिटेरियन पॉलिटिक्स को प्रमोट करने वाला और फांसीवादी, पता नहीं क्या क्या, या मेल शुविनिस्ट और पता नहीं क्या क्या शब्द उठा कर लेकर के आते हैं। तो ऐसे कुछ मतलब गिने चुने आठ दस शब्द होते हैं उनके पास में, बस वो उनका सर्टिफिकेट देने का काम Wokes करते रहते हैं। तो इस प्रकार से बड़े बड़े स्टूडियोज पर, बड़े बड़े प्रोडक्शन हाउस पर, बड़े बड़े जो फिल्म मेकर्स होते हैं उन पर ऐसा एक प्रेशर बनाया जाता है कि तुम कुछ इससे हटकर अलग नहीं लिख सकते, अगर लिखोगे तो तुमको हम आर्टिकल्स लिख लिख कर तुमको तुम्हारा कैरेक्टर एसेसिनेशन करेंगे, तुम्हें रिग्रेसिव, ऑर्थोडॉक्स, फांसीवादी और एक्सट्रीम राइट विंग वाला वगैरह वगैरह ऐसे सर्टिफिकेट्स देंगे। तो यहाँ पर भी Disney के साथ वही किया गया था। और जो मैंने कहा था, देखिए आप पिछले चार वर्षों में देख लीजिए वो परिवर्तन आ भी गया। देखा ना आपने चार वर्षों में पिछले Disney ने क्या किया, पूरे के पूरे मार्वल के फेज फोर को उन्होंने LGBTQ एजेंडा क्या और क्या क्या नहीं, वो सारी बातें उन्होंने मार्वल के फेज फोर में डाल दी। केवल यही नहीं, टॉय स्टोरी जो इतनी इतनी सुंदर एनिमेटेड सीरीज, उसके पहले चारों के चारों पार्ट्स का हमने रिव्यू किया हुआ है। उन्नीस सौ पंचानवे से लेकर के 2019 तक उसके जो चारों पार्ट आए थे, वो रिव्यू आप हमारा देखना, सारे के सारे पार्ट्स को मैंने ten out of ten stars दिए हैं। उनकी कहानी को मैंने एक्सप्लेन किया है, कितनी सुंदर सीख उस एनिमेटेड सीरीज के माध्यम से दी गई है। पर उसी का अगला पार्ट एक एक स्पिन ऑफ फिल्म 2022 में आती है, लाइट ईयर नाम की, और उसमें वे LGBTQ एजेंडा को डाल देते हैं, एक लेस्बियन कपल को किस करते हुए दिखा देते हैं। अब सोचिए कल को कोई बच्चा, मैंने कई बार कहा है भाई, जिसको जिसके साथ सोना है, जिसके साथ शारीरिक संबंध बनाना है, आपको थ्री सम करना है, फोर सम करना है, बाइसेक्सुअल हो, पैनसेक्सुअल हो, जो भी हो आप, आपको जो करना है जिसको करो भाई, पर कम से कम बच्चे, किशोर, युवा, हाँ, उनको तो छोड़ दो, हो जाने दो उनको अठारह वर्ष का, उसके बाद वो देख लेंगे उनको किसके साथ सोना है। पर बच्चों को बचपन से उनके जेंडर को लेकर कंफ्यूज कर देना है, उनको उनको बस काम वासना, इंद्रिय लंपट बनाकर बस भोग वासना की दलदल में उनको झोंक देना है, ताकि बच्चे अपने स्कूल के समय से ही, कॉलेज के समय से ही ये ट्राई करके देख देखते हैं हम, मैं कौन सी सेक्सुअलिटी से हूँ, हाँ, मेरी सेक्सुअलिटी क्या है, मैं हेटेरोसेक्सुअल हूँ या होमोसेक्सुअल हूँ या बाइसेक्सुअल हूँ या पैनसेक्सुअल हूँ, चलो मैं इसके साथ भी सोकर देख लेता हूँ, उसके साथ भी सोकर देख लेता हूँ, लड़की है तो चलो मैं लड़की के साथ भी सेक्स करके देख लेता हूँ, लड़के के साथ भी सेक्स करके देख लेता हूँ, ताकि मुझे पता चले कि मेरी सेक्सुअलिटी क्या है। और ये कोई मैं कपोल कल्पित बातें नहीं बता रहा हूँ, आज वेस्टर्न कंट्रीज के यही हालात है। बच्चे, युवा अपने स्कूल में, कॉलेजेस में ये कर रहे हैं कि देखते हैं मेरी सेक्सुअलिटी क्या है, चलो अलग अलग लोगों के साथ में सो कर देखते हैं। और ये आपको कई सारे फिल्मों में, कई सारे सीरीज में आपको देखने को मिल जाएंगी ये बातें। दिमाग में बचपन से आप जैसी मन को दिशा दोगे, कच्चा घड़ा होता है ना, मिट्टी होती है, आप उसको जैसा शेप देंगे मन को वैसा ही वो आकार बनेगा। उसको अगर भोग वासना के पीछे भागने को कूल बता देंगे तो वो तो वैसा ही सोचेगा। तो सोचिए कल को कोई टॉय स्टोरी जैसी कोई आ, सीरीज़ कोई माता पिता सोचते भी कि चलो एक इतनी अच्छी सीरीज़ है यार 2019 तक तो अच्छी थी तो चलो मेरे बच्चों को एक अच्छी सीख के लिए मुझे दिखानी है। पर वो दिखाने की हिम्मत नहीं कर पाएँगे माता पिता क्योंकि वो सीरीज़ आगे जाकर उसमें लाइट ईयर भी आएगी फिर। वो बच्चा तो उस सीरीज़ को कंप्लीट करना चाहेगा, देखते हैं उसमें क्या दिखाया है। और चलो माता पिता के ज्ञान से, उनके देखने से परे होकर भी बच्चे तो देखते ही हैं बहुत सारी बातें। सोचिए क्या बच्चों को बचपन से ही उनके फाउंडेशन को ही, उनके बेस को ही तोड़ दिया जा रहा है, खत्म कर दिया जाए केवल कमज़ोर नहीं कर रहे हैं लोग, पूरा का पूरा उनके बेस को ही ध्वस्त कर दे रहे हैं, ताकि वो जनरेशन बस खड़ी ना हो पाए कभी। फिर उनका मेन एम क्या होता है? सेक्स। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या होता है जीवन का? सेक्स। और फिर हमें ही मत कहो, शी मत कहो, दे कहो, देम कहो। ये कोई मैं कपोल कल्पित बातें नहीं कर रहा हूँ। आज आप स्त्री को स्त्री नहीं कह सकते वेस्टर्न कंट्रीज में, पुरुष को पुरुष नहीं कह सकते, माँ को माँ नहीं कह सकते, पिता को पिता नहीं कह सकते, उनको parent one parent to कहना पड़ेगा, क्योंकि आप किसी के जेंडर को अज्यूम नहीं कर सकते। ही और शी कैसे कह सकते हैं आप दूसरों को? उनको दे और देम कहिए, क्योंकि तुम्हें क्या पता उनका जेंडर क्या है। वो तो अभी क्लोजेट में है। हाँ, वो अभी अपने क्लोजेट को खोलकर वो सबके सामने जब वो बताएँगे, तब वो अपने उन बंधनों को तोड़कर बाहर आए हैं, क्लोजेट से बाहर आए हैं, ये माना जाएगा। तो ये देखा हमने, Disney ने भी लाइट ईयर हो या और भी कुछ ऐसे एनिमेटेड फिल्में पिछले कुछ समय में आई है जिसके माध्यम से यही LGBTQ एजेंडा को उन्होंने प्रमोट किया है बच्चों के कंटेंट में। और भारत में तो भाई हमारे बॉलीवुड के फिल्म मेकर्स तो भाई लगातार बनाए ही जा रहे हैं। क्या माधुरी दीक्षित, क्या आयुष्मान खुराना, क्या राजकुमार राव और क्या बड़े बड़े एक्टर्स को लेकर ये लोग बना रहे हैं ऐसा कंटेंट। और Rocky Series के साथ भी आगे जाकर कुछ ऐसा ही होगा, ऐसा मुझे लग रहा है। हॉलीवुड की एक ऐसी सीरीज जो इतने अच्छे संस्कार, इतने अच्छे आदर्श, इतने अच्छे मूल्य हमें सिखाती है, हमें इतना मोटिवेट करती है अंदर से, ऐसी सीरीज को भी अब हॉलीवुड बर्बाद करने वाला है। मैंने Rocky के सॉरी Creed 3 के रिव्यू में थोड़ी सी इसके बारे में चर्चा की थी, तब मैंने कहा था कि अलग से video बनाऊंगा, तो आज हम उसके बारे में थोड़ा डिटेल में डिटेल में चर्चा करेंगे कि Creed 3 एक ऐसी फिल्म है, Rocky फिल्म सीरीज की नौवीं फिल्म है, और ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि Sylvester Stallone अपनी Rocky की भूमिका में फिर से इसमें हमें नहीं दिखने वाले। उन्होंने मना कर दिया कि भाई मैं Creed 3 के साथ में नहीं जुड़ सकता। और दुख इस बात का है कि Sylvester Stallone उनके पास में इस सीरीज के राइट्स नहीं है। इसकी एक एक लाइन, एक एक कैरेक्टर, हर एक बात उनके उन, उनके एक ब्रेन चाइल्ड के समान है। उन्होंने सब कुछ डेवलप किया है, उन्होंने सब कुछ लिखा है, पर इसका एक परसेंट भी राइट उनके पास में नहीं है।
और ये बातें Sylvester Stallone ने अभी दो वर्ष पहले तक भी कभी नहीं कही थी। नहीं, मतलब 1976 में ही तब वो स्ट्रगलिंग एक्टर थे Sylvester Stallone, और उन्हें इस फ्रेंचाइजी का क्या पोटेंशियल हो सकता है, आगे जाकर कितनी बड़ी हो सकती है फ्रेंचाइजी, उस समय उन्हें इतना पता नहीं था। स्ट्रगलिंग एक्टर थे, मुश्किल से सौ डॉलर उनके पास में थे, ऐसा हमें पढ़ने को मिलता है उनके जीवन के बारे में। तब उन्होंने इरविन विंकलर फिल्म प्रोड्यूसर, उन्हें अपनी इस कहानी को बेचा था। Sylvester Stallone इस कैरेक्टर को, कहानी को उन्होंने बेचा था और बाद में वो फिल्म इतनी सक्सेसफुल हो गई। उसके बाद में Sylvester Stallone ने उनका जो, उनकी जो आइडियोलॉजी थी, उनकी जो फिलॉसफी थी, उनकी जो विचारधारा थी, उसके अनुसार उन्होंने उस कैरेक्टर को डेवलप वो करते गए। अच्छे आदर्श, अच्छे मूल्य, एक आदर्श पति कैसा होता है, आदर्श पत्नी कैसे होती है, एक पिता और पुत्र के बीच का संबंध, राष्ट्र प्रेम, देश प्रेम, हाँ, ये सारी बातें उन्होंने कूट कूट कर अपने कंटेंट में भरी है। संयम की शिक्षा उन्होंने उसके माध्यम से दी है। और Creed 2 तक भी Sylvester Stallone इस सीरीज के साथ में जुड़े रहे आठ फिल्मों तक, क्योंकि तब तक उनके दृष्टिकोण के अनुसार सीरीज आगे बढ़ रही थी। पर Creed 2 के बाद में इसके जो मेकर्स हैं वो उन्हें Sylvester Stallone के जो विचार है वो रिग्रेसिव लगने लगे, ऑर्थोडॉक्स लगने लगे, पिछड़ी हुई सोच वाले लगने लगे। तो वो अपने मन से कुछ डेवलप करने लगे कि ड्रैगो जो एक कैरेक्टर था ना रशियन, उसको लेकर एक स्पिन ऑफ सीरीज शुरू करने का अपने आप अपने मन से ही इरविन विंकलर ने निर्णय ले लिया। Sylvester Stallone को बताया भी नहीं इसके बारे में। इसके अलावा Creed 3 को भी वो जिस डायरेक्शन में लेकर के जा रहे हैं वो Rocky Sylvester Stallone उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। उन्होंने अलग-अलग इंटरव्यूज में अपने Instagram पोस्ट्स के माध्यम से इरविन विंकलर से बहुत कठोर प्रश्न पूछे। यहाँ तक कि इरविन विंकलर और उनके बेटे के पास अभी इस सीरीज के राइट्स हैं। उन्होंने कहा कि तुम लोग पैरासाइट हो, दूसरों के मतलब परजीवी जंतु जिन्हें कहा जाता है, तुम लोग पैरासाइट हो। इतने कठोर, मतलब सोचिए वो कितने अंदर से फ्रस्ट्रेटेड होंगे Sylvester Stallone. सैंतालीस वर्षों की मेहनत, 1976 में Rocky आई थी, तब से लेकर के अभी तक की उनकी मेहनत थी ये। पर उसको जब कोई डिस्ट्रॉय करने पर आ जाता है, Sylvester Stallone ने कुछ इंटरव्यूज में कहा कि ये जो Rocky फिल्म सीरीज है ये मैं अपने पत्नी, अपने बच, अपनी अगली जो जनरेशन है, उनके बच्चे हैं, परिवार है, उनको एक, उनकी एक याद के रूप में, उनके स्मरण के रूप में छोड़कर जाना चाहता हूं कि देखो ये है तुम्हारे पिता, ये हूं मैं। पर आज उसको ही ये लोग डिस्ट्रॉय कर रहे हैं मेरे सामने। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि that's a regretful situation because I know what it could have been. Stallone told the Hollywood Reporter about disagreeing with the sequel's tone. Sequel का जो टोन है या जिस दिशा में उसे ले जाया जा रहा है उससे वे डिसएग्री कर रहे थे। It was taken in a direction that is quite different than I would have taken it. It's a different philosophy. Irwin Winkler's and Michael B Jordan's. Irwin Winkler जो प्रोड्यूसर है और माइकल बी जॉर्डन भी अभी इसके साथ में को प्रोड्यूसर हो गए हैं Creed सीरीज के साथ में, जो मुख्य भूमिका में भी है एडोनिस Creed की, अपोलो Creed के बेटे के रूप में। तो वो एक अलग ही फिलोसॉफी से, एक अलग ही विचार से, एक अलग ही दृष्टिकोण से इस सीरीज को आगे लेकर के जा रहे हैं।
मैं कुछ अलग दिशा में इसको ले जाना चाहता था, ऐसा Sylvester Stallone ने कहा। I wish them well but I am much more of a sentimentalist. I like my heroes getting beat up but I just don't want them into that dark space. I just feel people have enough darkness. मैं अपने हीरोज़ को उस उनके फिल्मों के जो कैरेक्टर्स है, हीरोज़ है, उनको वो मार खिला सकते हैं, कठिन से कठिन परिस्थिति में डाल सकते हैं और उनके स्पिरिट को वो नहीं तोड़ सकते, डिप्रेशन और एंग्जाइटी को रोमांटिसाइज नहीं कर सकते। पर इस फिल्म में वो करने जा रहे हैं, एक डार्क स्पेस में वो अपने कैरेक्टर को लेकर के जा रहे हैं और ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं। लोगों के जीवन में ऑलरेडी बहुत सारी डार्कनेस है, उन्हें तो मोटिवेट करने की आवश्यकता है। ये कुल मिलाकर उनके कहने का यहाँ पर उद्देश्य था। और Rocky की आप Creed 2 तक की सारी फिल्में देख लीजिए, वो किसी न किसी प्रकार से आपको मोटिवेट करेंगी, आपको कुछ ना कुछ सिखाएंगी, आपके जीवन में कुछ ना कुछ पॉजिटिविटी ऐड करेंगी। पर Creed 3 में ऐसा कुछ भी आपको पूरी फिल्म देखकर अंदर से कुछ फील ही नहीं होगा। हालांकि Creed 3 के एंडिंग में प्रोड्यूसर्स की जो लिस्ट है उसमें आपको Sylvester Stallone का नाम अवश्य देखने को मिलेगा, पर इसके बारे में उन्होंने कहा है कि I have zero ownership of Rocky. एक दूसरी जगह पर उन्होंने इंटरव्यू देते समय ये कहा था कि you can't make peace with someone who is been so so nefarious in my opinion. जो व्यक्ति इतना ज़्यादा दुष्ट हो उसके साथ आप किसी भी बात को, किसी भी बात पर एग्री नहीं कर सकते, किसी कंक्लूजन पर नहीं पहुंच सकते, आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो इतनी ज़्यादा मतलब हम इन सब बातों से समझ सकते हैं कि वे कितनी अंदर उन्हें हाँ दुख दुखी है, वे कितनी पीड़ा में है, ये जो कुछ भी उनकी मेहनत जो थी सैंतालीस वर्षों की, उसके साथ में जो कुछ भी हो रहा है। और इसमें कोई भी हमें आश्चर्य नहीं करना चाहिए कि आगे जाकर ये जो Creed के Creed 3 से हमें पता चली गया कि एडोनिस Creed की जो बेटी है उसे भी बॉक्सिंग बहुत पसंद है, ये उन्होंने दिखाया है, और उसके पिता अपनी बेटी को बॉक्सिंग सिखा रहे हैं। तो हो सकता है कि Creed 4 की कहानी शायद यही होगी कि Creed 4 में कहानी Creed 3 से पंद्रह सोलह वर्ष आगे बढ़ जाएगी और उसमें एडोनिस Creed की जो बेटी है उसे पहली black female world boxing champion शायद दिखाया जाएगा Creed 4 में। और पता नहीं मतलब वो एडोनिस Creed की बेटी को कैसे डेवलप करेंगे, उसके माध्यम से हो सकता है कि वे कुछ बॉडी शेमिंग को या फिर डिप्रेशन एंग्जाइटी को रोमांटिसाइज कर दे या सुसाइड को रोमांटिसाइज कर दे, जो कि आजकल के वोक और लिबरल फिल्म मेकर्स करते ही रहते हैं। या फिर हो सकता है कि उसको वो बाइसेक्सुअल दिखा दे, कुछ भी, मतलब आप गेस नहीं कर सकते कि इस कहानी को फिर वो आगे कहाँ लेकर के जा सकते हैं। एक समझदार व्यक्ति के हाथ में जब तक कोई चीज़ होती है तब तक वो समाज को एक सही दिशा में लेकर के जाता है, पर अगर उसके हाथ से वो चीज़ चली गई तो वो इस पूरी की पूरी सीरीज़ की जो लेगेसी है उसको ही वो डिस्ट्रॉय कर सकते हैं आगे जाकर। और मुझे तो कम से कम ऐसा लगता है कि आगे जाकर ऐसा ही कुछ विचित्र सा हमें देखने को मिलेगा। और दोस्तों ये हालात केवल हॉलीवुड के हैं ऐसी बात नहीं है, बॉलीवुड के हालात तो इससे भी ज़्यादा बुरे हैं। बॉलीवुड वाले तो <laughs> वेस्ट से भी ज़्यादा वेस्टर्न हो गए हैं, उनसे भी ज़्यादा वोक हो गए हैं बॉलीवुड वाले। यहाँ पर तो मतलब LGBTQ एजेंडा को प्रमोट वगैरह करना हो तो वो तो बड़े बड़े एक्टर्स और बड़े बड़े कथित बॉलीवुड की जो सेलिब्रिटीज़ है उनको लेकर वो प्रमोट करते हैं। और दुख की बात यह है कि यहाँ पर जो अपने आप को राष्ट्रवादी कहते हैं, नेशनलिस्ट कहते हैं, वो भी इसके आगे जाकर क्या परिणाम होंगे इसको नहीं समझ पा रहे। मैं हमेशा कहता हूं कि जो किन्नर समाज है, हमें उन्हें मुख्य धारा में लाने के लिए हर संभव प्रयास करना चाहिए, हमारा कर्तव्य है। पर जो LGBTQ एजेंडा है उसका मुख्य उद्देश्य सेक्सुअल लिबरेशन है। और छोटे छोटे बच्चों के दिमाग में आज ये जो बातें जाली डाली जा रही है, उनके जेंडर को लेकर जो कंफ्यूज किया जा रहा है उन्हें, इसके भयावह परिणामों के बारे में तो भारत में चर्चा तक नहीं होती। अमेरिका में के कम से कम वहाँ पर कई सारे है लोग जो यूट्यूब हो, सोशल मीडिया हो या कला और साहित्य के वहाँ के क्षेत्र में भी कई सारे ऐसे लोग हैं जो कम से कम जागरूक कर रहे हैं, जागरूक कर रहे हैं लोगों को। जो वहाँ पर अपने आप को नेशनलिस्ट कहते हैं, रिपब्लिकन पार्टी से जुड़े हुए हैं, वे कम से कम समझते तो है इस एजेंडा को। भारत में तो जो अपने आप को राष्ट्रवादी कहते हैं, नेशनलिस्ट कहते हैं, वो ही समझ नहीं पाते। उनको तो और ज़्यादा कूल बनना है भाई, हम हम कैसे अपने आप को रिग्रेसिव दिखा दें, हाँ हमें तो सर्टिफिकेट दे देगा ये लेफ्ट का इकोसिस्टम। ये प्रॉब्लम है कि हमारे भारत में तो कोई बोलने वाला तक नहीं है, और कोई बोलता भी तो उसको मतलब तुरंत चारों तरफ से इकोसिस्टम उसको दबा कर खत्म करने का प्रयास कर देता है। बाकी दोस्तों, ये सारी परिस्थिति देखकर आपके मन में क्या विचार आते हैं, आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।